मूवी के स्टार्टिंग सीन में हम दो भाइयों को देखते हैं, जिसमें बड़े भाई का नाम बिल होता है और वो अपने छोटे भाई को कागज़ की एक बोट बनाकर देता है, क्योंकि बाहर बारिश आ रही थी। बिल का छोटा भाई उस बोट को लेकर बाहर बारिश में खेलने जाता है और तभी उस बच्चे की बोट पानी में बहते बहते एक सीवर में चली जाती है और जब वो बच्चा अपनी बोट को ढूँढने के लिए उस सीवर के पास जाता है, तब हम फ़र्स्ट टाइम Pennywise को वहाँ पर देखते हैं। Pennywise उस बच्चे को उसकी बोट रिटर्न करने के बहाने उसे अपने पास बुलाता है और उसके पास आते ही वो उसका एक हाथ ही खा लेता है। इस इंसिडेंट के बाद उस बच्चे का कुछ भी पता नहीं चलता कि वो कहाँ गया है और सब लोग ये समझते हैं कि वो मिसिंग हो गया। इसके बाद हम एक लड़के माइक को देखते हैं जो एक शीप हाउस में होता है और उसे कहा जाता है कि वो एक भेड़ को शूट करे, लेकिन वो ये नहीं कर पाता। लेकिन उसे ऐसा करना था क्योंकि ये उसका फैमिली बिज़नेस था। फिर हम स्कूल में स्टूडेंट्स को देखते हैं और वहीं पर एक लड़की बेवर्ली को देखते हैं जिसकी क्लास फेलो उसे काफ़ी तंग करती है। सब बच्चे वेकेशन स्टार्ट होने की वजह से काफ़ी एक्साइटेड होते हैं और वहीं पर हम एक लेडी को देखते हैं जो अपनी मिसिंग बच्ची को वहाँ पर ढूँढने आई थी। वहाँ पर एक लड़का हेनरी भी था जो नेचर वाइज काफ़ी इल मैनर्ड था और वो बिल और उसके बाकी फ्रेंड्स को काफ़ी तंग किया करता था। और वहीं पर हम बेवर्ली की बेस्ट फ्रेंड बेन को भी देखते हैं। वो दोनों आपस में काफ़ी अच्छे फ्रेंड्स होते हैं। दूसरी तरफ़ बिल जब स्कूल से घर वापस आता है, तब उसके फादर उसे काफ़ी डांट, क्योंकि बिल समझता था कि उसका छोटा भाई अभी भी ज़िंदा है, जो सीवर में गिर कर वहाँ से गुजर कर उस जगह पर गिर गया होगा जहाँ पर उसका डेड एंड होता है। लेकिन उसके फादर उसे समझाते हैं कि वो मर चुका है और वो ये सब कुछ करना बंद कर दे, क्योंकि इससे उसकी मदर को काफ़ी दुख होगा। माइक जब मीट डिलीवर कर रहा होता है तो वहाँ पर उसे एक डोर मिलता है और उसके पीछे वो काफ़ी अजीबो गरीब चीज़ें महसूस करता है। उस डोर के पीछे से काफ़ी लोगों के शाउट करने की आवाज़ें आती हैं और बहुत से हाथ भी बाहर निकलते हैं और फिर तभी अचानक से वो डोर खुद ब खुद ओपन हो जाता है और वहाँ पर माइक Pennywise को देखता है। इतनी ही देर में हेनरी अपने फ्रेंड्स के साथ वहाँ पर आता है और माइक को टीज करके वहाँ से चला जाता है। बिल का एक फ्रेंड अपने फादर के ऑफ़िस में बुक रखने के लिए जाता है और वहाँ पर वो एक बहुत डरावनी औरत की पेंटिंग देखता है, जिससे वो अक्सर डर जाया करता था। उसे डराने वाला कोई और नहीं, बल्कि Pennywise था, जो सबको उनके डर से ही डराता था और उन चीज़ों से जिनसे वो डरते हैं। बिल अपने फ्रेंड्स को लेकर सीवर के डेड एंड की तरफ़ जा रहा होता है और बेन लाइब्रेरी में बैठकर पोएट्री लिखता है और साथ ही एक जगह Derry की हिस्ट्री भी पढ़ रहा होता है, जो असल में वही जगह थी। उस हिस्ट्री में उसे Derry में होने वाले सारे इंसिडेंट के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है और वो इंसिडेंट्स लोगों की डेथ के बारे में थी, यानी बहुत से लोगों की डेथ हो गई थी। और फिर बेन को हेलुसिनेशन स्टार्ट हो जाती है और उसके साथ ये कोई और नहीं बल्कि Pennywise ही कर रहा था। और बेन को वहाँ पर एक बैलून भी उड़ता हुआ नज़र आता है, जो और किसी को नज़र नहीं आ रहा होता। बेन जब उस बैलून के पीछे जाता है, तब उसे वहाँ पर बहुत सारे ईस्टर एग्स मिलते हैं और उन्हें फॉलो करते करते वो लाइब्रेरी तक पहुँच जाता है। और तभी एक आधा जला सर कटा इंसान बेन पर हमला करने के लिए उसकी तरफ़ बढ़ता है।
लेकिन बेन वहाँ से भाग जाता है। बेन जब वहाँ से जा रहा होता है, तब हेनरी और उसके फ्रेंड्स उसे पकड़ लेते हैं, उसे काफी परेशान करते हैं और यहाँ तक कि हेनरी एक नाइफ से उसके पेट पर एच लिख देता है। इसी दौरान कार में एक कपल भी वहाँ से गुजरता है और बेन उनसे हेल्प मांगता है, लेकिन वो लोग उसकी एक नहीं सुनते। उसी कार में बेन एक रेड बैलून देखता है, जिससे ये साफ जाहिर था कि वो कपल जो गाड़ी में बैठा हुआ है अब वो भी Pennywise के कब्जे में आ चुके हैं। तभी किसी तरह बेन अपनी जान छुड़ाकर वहाँ से भाग जाता है और वो बैड ग्रुप उसका पीछा करते हैं। दूसरी तरफ बिल अपने फ्रेंड्स के साथ उस सिटी के सीवर के डेड एंड पर अपने भाई को ढूंढ रहा होता है, लेकिन वहाँ पर उसे किसी और बच्चे का जूता मिलता है। लेकिन इससे पहले कि वो सब लोग बिल के भाई को ढूंढने के लिए अंदर जाते, इंजर्ड बेन वहाँ पर आ जाता है। वहीं पर बिल का एक फ्रेंड बिल के छोटे भाई को ढूंढने के लिए अंदर चला जाता है और वहाँ पर उसे बहुत सारे गोस्ट नजर आते हैं। उसे वहाँ पर बहुत सारी सॉल्स नजर आती हैं और Pennywise उसे मार डालता है। बिल और उसके बाकी फ्रेंड्स बेन के लिए बैंडेज इक्विपमेंट्स ले रहे होते हैं, लेकिन उनके पास पैसे कम होते हैं। उसी मार्केट में बेवर्ली भी होती है जो मेडिसिन लेने में उनकी हेल्प करती है और फिर ये फ्रेंड्स ग्रुप बेवर्ली को उनके साथ तालाब पर चलने के लिए इनवाइट करते हैं। बेवर्ली जब घर पहुंचती है तब उसके फादर एज यूजुअल उसके साथ काफी अजीब बिहेव करते हैं। अपने फादर के बिहेवियर की वजह से बेवर्ली काफी अपसेट रहती थी और इस बार तो वो इतनी दुखी होती है कि वो अपने बाल काट लेती। फिर वो सब फ्रेंड्स और बेवर्ली तालाब पर काफी इंजॉय करते हैं। ये सब फ्रेंड्स मिलकर बेन के घर जाते हैं और वहाँ पर उसका Derry टाउन से रिलेटेड हिस्ट्री कलेक्शन देखते हैं। बेन उन्हें बताता है कि जो जो लोग इस सिटी में रहा करते थे एक एक करके वो वहाँ से गायब होते रहे, लेकिन अजीब बात तो ये है कि लोगों के गायब होने का कोई भी रीजन, उनकी डेड बॉडी या कोई भी निशान नहीं मिला। बस सिर्फ उस सिटी में ही एक कुएं के पास मरे हुए लोगों के कपड़े थे जो खून से भरे हुए थे और वहाँ पर खून खराबा आम हो गया, लेकिन उसके पीछे ये पता नहीं चल सका कि ये कौन कर रहा। फिर हम बिल के फ्रेंड एडी को देखते हैं जो स्कूल से घर की तरफ जा रहा होता है और रास्ते में वो एक बहुत पुराने घर के सामने से गुजरता है और ठीक उसी वक्त उसकी मेडिसिन लेने का टाइम भी हो जाता है और एडी वहाँ पर रुककर अपनी मेडिसिन लेने लगता है और तभी एडी को उस घर से किसी की आवाजें सुनाई देती है। वो आवाजें सुनकर एडी काफी घबरा जाता है। वो वहाँ से जाने लगता है। तभी घबराहट के आलम में उसकी मेडिसिन उसके हाथों से गिर जाती है। एडी जब अपनी मेडिसिन उठा रहा होता है तभी वहाँ पर एक बदसूरत, काफी गंदा और बीमार आदमी आकर उसे डराता है और उसे डराते डराते वो उस पुराने घर की तरफ ले जा रहा होता है, लेकिन एडी भागकर उस घर के पीछे चला जाता है और एडी को वहाँ पर Pennywise नजर आता है। एडी वहाँ से भाग जाता है। बेवर्ली जब घर आती है तब उसे एक पोएट्री कार्ड मिलता है जिसे पढ़ने के लिए वो वॉशरूम में जाती है। बेवर्ली जब वो पोएट्री पढ़ रही होती है तब उसे वॉश सिंक से बच्चों की आवाजें सुनाई देती है। बेवर्ली जब एक मेजरिंग टेप उस सिंक के अंदर डालकर बाहर निकालती है तब वो खून से भरा हुआ वापस आता है और उस पे इंसानी बाल भी लगे होते हैं जो बेवर्ली की पूरी बॉडी से लिपट जाते हैं और उसे अंदर की तरफ खींचते हैं। इसके बाद उस वॉश सिंक से बहुत सारा खून तेजी से बाहर निकलता है और पूरा वॉशरूम और बेवर्ली खून से भर जाते हैं। बेवर्ली की रोने की आवाज सुन के उसके फादर भी वहाँ पर आ जाते हैं, लेकिन वो ऐसा रिएक्ट करता है जैसे वहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ। बिल जो कि अपने छोटे भाई को काफी मिस कर रहा होता है, लेकिन तभी वहाँ पर उसे किसी के होने का एहसास होता है और वहीं पर उसे किसी के पाँव के निशान भी मिलता है। और जब वो उन पैरों के निशान के पीछे जाता है तब उसे उसका छोटा भाई नजर आता है जो उसे बेसमेंट में ले जाता है। पहले बिल का छोटा भाई उसे इमोशनली ब्लैकमेल करता है और फिर देखते ही देखते एक शैतान में तब्दील हो जाता है और तभी वहाँ पर Pennywise भी आ जाता है जो बिल पर अटैक कर देता है, लेकिन ठीक वक्त पर बिल अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग जाता है। फिर बेवर्ली उन फ्रेंड्स को अपने घर बुलाकर उन्हें अपना वॉशरूम दिखाती है। सब बच्चे भी देखते हैं कि वहाँ पर बहुत ज्यादा खून है, लेकिन बेवर्ली सोचती है कि उसके फादर को वो क्यों नहीं नजर आ। फिर वो सब मिलकर वॉशरूम क्लीन करते हैं। वो फ्रेंड्स आपस में डिस्कस करते हैं कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ जरूर है, क्योंकि उन लोगों के साथ भी कुछ ना कुछ अजीबोगरीब हो रहा है और वो जोकर उनको भी नजर आता है। तभी कुछ दूर फासले पर उन्हें हेनरी की कार और माइक की साइकिल नजर आती है और वो माइक को बचाने के लिए फौरन भागते हैं। दूसरी तरफ हेनरी और उसके फ्रेंड्स जबरदस्ती माइक को कच्चा गोश्त खिलाने की कोशिश करते हैं और उसे काफी पीटते भी हैं। तभी कुछ दूर फासले पर माइक को Pennywise नजर आता है जो एक बच्चे का हाथ खा रहा था और साथ साथ वो माइक को एक अजीब सी स्माइल भी दे रहा था। और तभी फौरन वो फ्रेंड्स वहाँ पर पहुँच जाते हैं और हेनरी और उसके फ्रेंड्स पर पत्थरों की बारिश कर देते हैं और वो लोग माइक को सेव कर लेते हैं। फिर वो ग्रुप मिसिंग होने वाले बच्चों के पोस्टर देख रहे थे। तभी बेन उन्हें बताता है कि उसने Derry टाउन के बारे में दोबारा से पढ़ा है। वो कहता है कि मुझे पता चला है कि Derry टाउन में हर 27 साल बाद ऐसे इंसिडेंट्स होते रहते हैं। उन इंसिडेंट्स में लोग गायब होते हैं और ज्यादातर बच्चे, और ऐसा पहले तो कुछ अरसे तक चलता रहता है लेकिन फिर अचानक से बंद हो जाता है और फिर 27 सालों बाद ऐसा होने लगता है। वो लोग ये समझ जाते हैं कि कोई तो है जो 27 साल बाद आ जाता है और बच्चों को पकड़कर खा जाता है और इतना ज्यादा शिकार करने के बाद 27 सालों तक वो बिल्कुल रिलैक्स हो जाता है। और साथ में वो ये बात भी समझ जाते हैं कि वो बच्चों के सामने उन्हें उसी रूप में आकर डराता है जिससे वो सबसे ज्यादा डरते हैं और जाहिर है तकरीबन सब बच्चे ही जोकर से डरते हैं। बिल सबको अपने घर ले जाता है और उन्हें Derry टाउन का मैप दिखाता है। मैप देखकर उन लोगों को पता चलता है कि जहाँ जहाँ वो इंसिडेंट्स हुए थे वो जमीन के नीचे एक गटर से जुड़े हुए हैं और ये सारे गटर एक ही जगह पर आकर आपस में मिलते हैं और वो कुआं है जो उसी पुराने घर में था। वो बच्चे फौरन ये समझ जाते हैं कि Pennywise वहीं पर रहता है, उसी पुराने घर के कुएं में। तभी एडी इन बातों से काफी डर जाता है और वो सब कुछ बंद करने के लिए कहता है, लेकिन अचानक से प्रोजेक्टर अपने आप ऑन हो जाता है और पिक्चर्स खुद ब खुद चेंज होने लगती है। ये देखकर वो लोग काफी घबरा जाते हैं, काफी डर भी जाते हैं और तभी उन पिक्चर्स में बिल के छोटे भाई की पिक्चर भी आती है और तभी फौरन Pennywise भी एक पिक्चर की सूरत में उनके सामने आता है और तभी Pennywise उस फोटो से निकलकर उन बच्चों को डराता है। वो सारे बच्चे काफी डर जाते हैं, लेकिन बिल डिसाइड करता है कि वो उस पुराने खंडर वाले कुएं में जाएंगे और Pennywise का मुकाबला करेंगे। वो सब बच्चे बिल की बात मानकर उसके पीछे पीछे उस घर में जाते हैं। बिल कहता है कि हमें उसका मुकाबला करते हुए उसे रोकना चाहिए, वरना ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा और हो सकता है कि नेक्स्ट उनमें से ही कोई हो जो मिसिंग हो जाए और उस जोकर का शिकार बन जाए। और जब वो लोग उस घर के अंदर जाते हैं तो Pennywise उन्हें विजन दिखाता है और एक दूसरे से अलग कर देता है। एडी फिर से उस क्रीपी आदमी से डरकर ऊपर से नीचे गिर जाता है और काफी इंजर्ड हो जाता है। उन फ्रेंड्स में बिल का फ्रेंड रिची जो एक रूम में बंद हो जाता है और वहाँ पर बहुत सारे जोकर्स थे और तभी वहाँ पर Pennywise आ जाता है, लेकिन इससे पहले कि वो रिची को कोई नुकसान पहुँचाता, बिल बिल्कुल ठीक वक्त पर दरवाजा खोलकर उसे बचा लेता है और फिर Pennywise एडी के पास जाता है, लेकिन इससे पहले कि Pennywise एडी को डराकर मार देता, बिल और रिची वहाँ पर पहुँच जाते हैं और Pennywise उन दोनों पर ही अटैक कर देता है। और तभी बेवर्ली एक लोहे के रॉड को Pennywise के सर में दे मारती है, जिससे वो जख्मी हो जाता है, लेकिन इसके बावजूद भी वो बच्चों को डराने से बाज नहीं आता। वो उन्हें काफी डराता है और अपने बड़े बड़े नाखूनों से वो बेन को जख्मी कर देता है। लेकिन वो सारे बच्चे वहाँ पर एक साथ थे और Pennywise भी इंजर्ड था, तो वो उन्हें कोई नुकसान पहुँचाए बगैर ही वहाँ से चला जाता है। तभी बिल उसका पीछा करता है और उसे उस कुएं में जाते हुए देख लेता है और तभी वो सब बच्चे उस घर से अपनी जान बचाकर भाग जाते हैं। बिल अपने फ्रेंड्स को कहता है कि वो दोबारा से उस घर में जाएंगे, लेकिन अब वो पूरी तैयारी से आएंगे और बड़ी बहादुरी से वो Pennywise का मुकाबला करेंगे। लेकिन बेवर्ली के अलावा कोई भी उसकी ये बात मानने के लिए एग्री नहीं होता। वो कहते हैं कि वो लोग वापस वहाँ पर नहीं जाएंगे। बिल का फ्रेंड रिची जब उसे कहता है कि उसका भाई अब मर चुका है, बिल को इस बात पर गुस्सा आ जाता है और उन दोनों में लड़ाई हो जाती है और वो ग्रुप आपस में बिखर जाता है। बेवर्ली उन्हें काफी समझाती है कि Pennywise यही चाहता है कि वो सब एक दूसरे से अलग हो जाएं, क्योंकि उसे पता है कि अगर वो साथ रहे तो वो उसका मुकाबला कर लेंगे। लेकिन बेवर्ली की ये बात कोई नहीं सुनती। दूसरी तरफ हेनरी को अपने घर के पास रखे गए लेटर बॉक्स के ऊपर एक रेड बैलून उड़ता हुआ नजर आता है, जो Pennywise के वहाँ होने का साइन था। जब उस बॉक्स को ओपन करता है तब उसे वहाँ पर एक नाइफ मिलता है। ये नाइफ उसी का था जो जंगल में गिर गया था जब वो बेन के पीछे भागा था। हेनरी जब उस चाकू को ले लेता है तब वो पूरी तरह से Pennywise के कंट्रोल में आ चुका होता है। Pennywise हेनरी को बहुत फोर्स करता है कि वो अपने फादर को जान से मार डाले, जबकि हेनरी सच में Pennywise के बहुत ज्यादा कब्जे में आ चुका था और वो सच में ही अपने फादर को जान से मार डालता है जब वो सो रहे होते हैं। बेवर्ली के डैड अग्रेसिव होकर उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करते हैं। बेवर्ली अपने फादर को टांग मार के वहाँ से भाग जाती है और खुद को वॉशरूम में बंद कर लेती है, लेकिन बेवर्ली का फादर बाथरूम के दरवाजे को तोड़कर अंदर घुस जाता है। अपनी जान बचाने के लिए बेवर्ली सिंक अपने फादर के सर में मार देती है, जिससे वो इंजर्ड होकर बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ बिल बेवर्ली को ढूंढते ढूंढते उसके घर तक चला जाता है, जहां पर उसे उसके फादर की डेड बॉडी के साथ दीवारों पर Pennywise का मैसेज मिलता है। वहां पर लिखा होता है कि you die if you try. Bill अपने सब फ्रेंड्स को बताता है कि Pennywise बेवर्ली को ले गया है और वो बेवर्ली को बचाने के लिए फिर से एक हो जाते हैं और फिर वो लोग दोबारा से उस घर में आते हैं, लेकिन इस बार वो अपनी पूरी तैयारी से Pennywise का मुकाबला करने के लिए हथियार भी अपने साथ लाए होते हैं। दूसरी तरफ बेवर्ली के ऊपर खून के कुछ कतरे गिरते हैं, जिससे वो होश में आती है और वो देखती है कि वो एक गटर में है, जहाँ पर कचरे का एक बहुत बड़ा ढेर काफी ऊंचाई तक लगा होता है और वहाँ पर बच्चों की डेड बॉडीज भी हवा में फ्लाई करती हैं। तब बेवर्ली वहाँ से भागने की कोशिश करती है, लेकिन Pennywise उस पर अटैक कर देता है और उसे काफी डराता है, लेकिन बेवर्ली नहीं डरती। बेवर्ली बड़ी बहादुरी से उसका मुकाबला करती है। Pennywise जब देखता है कि वो उसे नहीं डर रही तो वो उसे उसका असली रूप दिखाता है और वो Pennywise की एक डेड लाइट भी थी, उसे देख बेवर्ली फौरन बेहोश हो जाती है। सारे बच्चे कुएं से नीचे उतर जाते हैं, लेकिन सबसे लास्ट में जब माइक की बारी आती है तब हेनरी उस पर अटैक कर देता है, वो उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन माइक उसका मुकाबला करके कुएं से उसे काफी नीचे गिरा देता है। वो लोग जब नीचे उतर रहे होते हैं तब उनका एक फ्रेंड उनसे बिछड़ जाता है और यहाँ पर Pennywise उस भयानक पेंटिंग वाली औरत की सूरत में उस पर अटैक कर देता है। बाकी फ्रेंड्स अपने उस दोस्त को ढूंढने के लिए वहाँ पर पहुंच जाते हैं, लेकिन इससे पहले कि Pennywise उसे जान से मार डालता वो सब वहाँ पर पहुंच जाते हैं और Pennywise वहाँ से भाग जाता है। और तभी बिल को अपना छोटा भाई भी वहाँ पर नजर आता है, जिसको फॉलो करते हुए वो बिल्कुल उसी जगह पर पहुंच जाता है जहाँ पर बेवर्ली भी थी। बेवर्ली हवा में लटकी हुई थी और बिल उसे नीचे लाने की कोशिश करता है और फिर बिल अपने भाई के पास चला जाता है। तभी बाकी फ्रेंड्स वहाँ पर आ जाते हैं और सब मिलकर बेवर्ली को नीचे उतारते हैं, लेकिन बेवर्ली होश में नहीं थी। वो सब उसे होश में लाने की कोशिश करते हैं, लेकिन स्टिल वो होश में नहीं आती। फिर बेन बेवर्ली को हग करता है क्योंकि वो उसे लाइक करता था, तो इसी वजह से बेवर्ली Pennywise के ट्रैप से बाहर आ जाती है और बिल्कुल होश में आ जाती है। Pennywise बिल को उसके छोटे भाई के रूप में काफी इमोशनली ब्लैकमेल करता है और उसे अपने साथ घर ले जाने के लिए भी कहता है। बिल उसकी बातें सुनकर रोता है और कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम मेरे भाई नहीं हो, और वो उसे गन से शूट कर देता है। और फिर Pennywise अपने असली रूप में आकर उन सब पर अटैक कर देता है। वो सब बच्चे एक होकर उसका मुकाबला करते हैं, लेकिन फिर Pennywise बिल को पकड़ लेता है। Pennywise उनको बताता है कि तुम लोग मुझसे जितना डरोगे मेरी पावर उतनी ही ज्यादा बढ़ती जाएगी। वो कहता है कि तुम बिल मुझे दे दो, उसके बदले में मैं तुम्हारी जान बख्श दूंगा और तुम यहाँ से चले जाओ। मैं इसे खाकर सत्ताईस सालों तक सोने के लिए चला जाऊंगा और तुम लोग भी अपनी लाइफ में वापस चले जाओ। Pennywise के यही अल्फाज उसी पर भारी पड़ जाते हैं। वो सब बच्चे बिल्कुल एक होकर उससे लड़ते हैं। Pennywise उन बच्चों को हर उस रूप में डराने की कोशिश करता है जिससे वो सबसे ज्यादा डरते हैं, लेकिन वो बच्चे नहीं डरते। लेकिन अब Pennywise उनसे डरने लगता है क्योंकि वो सब एक थे और डर भी नहीं रहे थे, और यहाँ तक कि मार मार के भी वो Pennywise को काफी जख्मी कर चुके थे। उन बच्चों का बिल्कुल एक हो जाना Pennywise को हारने पर मजबूर कर देता है और Pennywise डरते हुए भूखा ही सत्ताईस सालों के लिए सोने के लिए चला जाता है। ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है।